hello friends, आज हम बचे हुए चावल से बहुत ही चटपटा नाश्ता बनाएंगे जो बच्चे हो या बड़े सबको बहुत ही पसंद आने वाला है। लंच बॉक्स हो या डिनर हो या स्नैक्स हो, जब भी जो हल्की फुल्की भूख लगे तो आप इस तरह का क्रिस्पी नाश्ता जो है बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्पी बनाना बहुत ही आसान है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट, सबको जो है इतना पसंद आने वाला है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी चावल ले लिए, ये पके हुए चावल है, उबले हुए, ये कच्चे नहीं हैं। तो आप कोई से भी चावल ले सकते हैं जो आपके घर में बनाते हैं आप, बासमती हो या दूसरे चावल भी हो सकते हैं, कोई सा भी चावल चलेगा इसमें। तो देखिए एक कटोरी चावल है। तो आप अगर आपके पास में पके हुए चावल नहीं हैं तो चावल को आप पका कर भी बना सकते हैं। अगर आप चावल को पका कर बना रहे हैं तो चावल को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक बर्तन ले लिया है और एक कटोरी चावल को इसके अंदर डाल देंगे। ये नाश्ता जो है फ्रेंड पाँच से दस मिनट के अंदर अंदर बनके तैयार हो जाता है। तो देखिए इसके लिए मैंने कुछ यहाँ पर सब्जियाँ ले ली हैं। तो आठ से दस जो है लहसुन की कलियाँ है, कुछ जो हरे प्याज के पत्ते हैं। तो देखिए थोड़े से कड़ी पत्ते हैं, दो सूखे प्याज ले लिए मैंने यहाँ पर, थोड़ी सी यहाँ पर पत्ता गोभी है, एक हरी मिर्च है, वो खूब सारा यहाँ पर हरा धनिया है। अगर आपके पास में और सब्जियाँ है तो वो भी ऐड कर सकते हैं, जैसे मटर है, गाजर है। मेरे पास फ़िलहाल में यही जो है सब्जी अवेलेबल थी तो मैं ये डाल रही हूँ। इसमें से अगर आप कुछ नहीं खाते हैं जैसे लहसुन है तो आप उसको आप अवॉइड कर सकते हैं, जैसे प्याज नहीं खाते तो उसको आप अवॉइड कर सकते हैं। तो देखिए सारी सब्जियों को मैंने अच्छे से धो करके बारीक बारीक चॉप कर लिया है। तो फ्रेंड इसमें जो है लहसुन और कड़ी पत्ते का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा टेस्ट आता है। आप एक बार अगर आप खाते हैं तो एक बार ज़रूर से ट्राई करें इस तरह से। तो देखिए सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है, उसके बाद में बारीक बारीक छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। तो अभी देखिए सारी सब्जियों को चावल के अंदर डाल देंगे। ये नाश्ता हमारा इतना अच्छा और टेस्टी बन के तैयार होगा कि सभी जो है टूट पड़ेंगे खाने के लिए और हर बार जो है इसी तरह से बनाएंगे। अगर आपके चावल नहीं भी बचे होंगे तो भी आप चावलों को जो है पका कर इस तरह से बनाने वाले हैं। तो सब्जियों का भी हम यहाँ पर खूब सारा यूज़ कर रहे हैं, तो हेल्दी भी बहुत है हमारे लिए। तो अभी देखिए जो धनिया मैंने यहाँ पर धो के रखा था उसको भी यहाँ पर डाल दिया है। अभी हम इसमें कुछ मसाले डाल देंगे। तो देखिए स्वाद के अनुसार मैंने यहाँ पर नमक ले लिया है और एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने यहाँ पर नमक डाला है। आधा चम्मच हम यहाँ पर हल्दी पाउडर, आधा चम्मच से कम है फ्रेंड, एक पिंच जितना ही है हल्दी पाउडर हम इसमें कम यूज़ करेंगे। एक चम्मच मैंने यहाँ पर धनिया पाउडर डाल दिया है। आधा चम्मच मैंने यहाँ पर लाल मिर्ची पाउडर डाल दी है। एक चम्मच भर के मैंने यहाँ पर जीरा डाल दिया है। मसालों को भी आप अपने पसंद के अनुसार घटा या बढ़ा सकते हैं। तो देखिए सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। जिस तरह से हम आटे का डो लगाते हैं उसी तरह से चावल को जो है हम अच्छे से मैश कर लेंगे।
तो देखिए अभी हम इसमें देखिए थोड़ा सा मैं यहाँ पर कॉर्नफ्लोर डालूँगी। तो सॉरी फ्रेंड्स, कॉर्नफ्लोर डालते वक्त जो है मेरा वीडियो स्किप हो गया था, अचानक जो है मोबाइल बंद हो गया था, तो मैं आपको नहीं बता पाई। तो मैंने करीब जो इसमें खाने वाले तीन छोटे चम्मच जो है कॉर्नफ्लोर डाला था। कॉर्नफ्लोर से हमारा नाश्ता अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्पी बन के तैयार होगा। इसमें जो है एक बाइंडिंग का काम करेगा। तो देखिए डो जो है हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। इसको हमें रेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है। हल्के हाथों से जो है तेल लगा करके इस तरह से हम फोल्ड करेंगे और गोल गोल करते हुए अंगूठे और अंगुली के बीच में शेप देकर इस तरह से देखिए हम टिकिया का शेप यहाँ पर दे रहे हैं। तो आप इसको chawal ke pakode बोल सकते हैं या इसको chawal ki tikiya बोल सकते हैं। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स, ये खाने में सच बता रही हूँ इतने टेस्ट बने थे कि मैं आपको क्या बताऊँ। हाथों पर ये हल्का सा चिपकता है तो तेल ज़रूर लगाए। तो देखिए सारे पकौड़े मैंने यहाँ पर बना लिए हैं। तो अभी देखिए दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर पैन रख लिया है गैस पर। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा चौड़ा पैन लेंगे, इससे जो है हमारे आराम से जो है टिकिया यहाँ पर आ जाएगी। तो देखिए तेल यहाँ पर डाल दिया है। तो हम जो है डीप फ्राई नहीं करेंगे, शैलो फ्राई करने वाले हैं। तो ये नाश्ता जो है हमारा बहुत ही कम तेल में जो है बनके तैयार होगा। तो देखिए यहाँ पर एक बार में जितनी टिकिया आ जाए उतनी डाल दें। तो मेरे करीब यहाँ पर जो है पाँच टिकिया आने वाली हैं, तो मैं यहाँ पर पाँच डाल दूँगी। इसको अभी जो है मैंने सबसे पहले मीडियम गैस पर पकाना है। सबसे पहले गैस की फ्लेम को मीडियम करेंगे, उसके बाद जो है उसको लो कर देंगे। तो देखिए एक मिनट के बाद इस तरह से इसको जो है पलट लेंगे। पलटते समय थोड़ा सा फ्रेंड ध्यान रखें, बहुत ही आसानी से जो ये पलट जाते हैं। तो देखिए धीरे धीरे करके मैं सारे यहाँ पर पलट लूँगी। तो फ्रेंड्स ये हेल्दी तो बहुत है ही, सब्जियों का हमने बहुत सारा यूज़ किया है और तेल का भी हम यहाँ पर बहुत ही कम यूज़ करें, इसलिए दोनों तरफ से जो बहुत ही हेल्दी नाश्ता बनके तैयार होता है। तो देखिए अभी एक मिनट फिर से यहाँ पर हो चुका है। फिर से मैंने यहाँ पर इसको जो है दोबारा से पलट लिया है। अभी थोड़ा गैस जो है मैंने मीडियम से हाई के बीच में कर दिया है। तो देखिए ये इसको नाश्ता बनने में सिर्फ जो है करीब चार मिनट का टाइम लगेगा, इससे ज़्यादा जो है हमें पकाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही अच्छा और क्रिस्पी नाश्ता बनके तैयार होता है। तो आप कब बना रहे इस तरह का नाश्ता मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, इससे हमें जो है बहुत ही अच्छा मोटिवेशन मिलता है और मुझे पता भी चलता है कि आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं कि नहीं पसंद आ रहे हैं। तो देखिए अभी देखिए कितना अच्छा कलर आया है। तो ये देखिए ये हमारी टिक्कियाँ सारी पक्की तैयार हो चुकी हैं। अभी हम इनको बाहर निकालेंगे। तो देखिए दूसरा बैच जो है मैंने यहाँ पर डाल दिया है। तो देखिए इस एक तो करीब जो है एक कटोरी चावल से हमारे करीब चौदह से पंद्रह जो है वो टिक्कियाँ बन के तैयार हो जाती हैं। तो देखिए दूसरा बैच भी मैंने यहाँ पर तल लिया है। इसको जो है पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। देखिए फ्रेंड्स अभी तक मैंने जो है बिल्कुल भी और ऑयल का यूज़ नहीं किया है, सिर्फ दो चम्मच मैंने ऑयल डाला था। अभी भी देखिए थोड़ा सा यहाँ पर लग रहा है। तो यही टिक्किया भी हमारी बनके तैयार हो जाएगी।
तो देखिए फ्रेंड्स, सारी हमारी chawal ki tikiya जो है बनके तैयार हो चुकी है। साथ में मैंने टमाटर केचप ले लिया है, मिर्ची को मैंने यहाँ पर फ्राई कर दिया था। सच में फ्रेंड बहुत ही अच्छी और क्रिस्पी टिकिया बनके तैयार होती है। अंदर से ये जो है सॉफ्ट बनती है और बाहर से क्रिस्पी। और मेरी बेटी को जो है बहुत ज़्यादा पसंद आई थी, उसको जो है बहुत फेवरेट है। मैं हर बार जो उसके लिए ऐसी बनाती हूँ। एक बार आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करें, आप सबको जो है बहुत ही पसंद आने वाली हैं। और एक कटोरी चावल से पूरे परिवार के लिए कम से कम चार लोगों के लिए ये टिकिया जो है काफ़ी हैं। तो आप देख सकते हैं इसका कलर भी देखिए, खाने में तो मैं क्या बताऊँ आपको, इतनी स्वादिष्ट बनी है कि पूछे मत। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड्स तो जल्दी से कर ले। तो मिलते हैं अच्छे से वीडियो के साथ में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे।